कमेंट करके पूछ सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो आज के हम पहला क्वेश्चन लेते हैं कि नौवीं G-20 शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया है। यह G-20 शिखर सम्मेलन यह बहुत ही महत्वपूर्ण है और इससे जब भी आयोजित किया जाता है उससे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो ऑप्शन ए है भारत, ऑप्शन बी है ब्राजील, ऑप्शन सी है इंडोनेशिया, ऑप्शन डी है अमेरिका। तो प्यारे बच्चों, इसका सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब ब्राजील होगा। यह ब्राजील में यह कौन सा शिखर आयोजित किया गया है? तो उन्नीसवीं G-20 शिखर सम्मेलन, G-20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है। ठीक है बच्चों, और यह ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में इसका आयोजन किया गया है। ठीक है, तो यह शिखर सम्मेलन किस वर्ष का है? तो यह 2024 के लिए यह ब्राजील में आयोजित किया गया है। वहीं हम बात करें तो G-20 शिखर सम्मेलन, शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है बच्चों? तो 2023 का आयोजन भारत के न्यू दिल्ली में इसका आयोजन किया गया है। तो 2023 का आयोजन भारत के न्यू दिल्ली में किया गया था और 2024 का आयोजन ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में किया गया है। वहीं हम बात करें तो 2025 की शिखर सम्मेलन का कहाँ आयोजन किया जाएगा? यह बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो इसे आप नोट कर लेंगे क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो 2025 का शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो यह दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण, दक्षिण अफ्रीका में इसका आयोजन किया जाएगा। तो यहाँ से जब भी आयोजित किया जाता है तो यह किस देश में और किस शहर में आयोजित किया जाता है उससे संबंधित क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो इस वर्तमान में भारत में, सॉरी, भारत में 23 में आयोजित किया गया है और ब्राजील 2024 में आयोजित किया गया है। और वहीं हम बात करें तो G-20 शिखर सम्मेलन का पहला सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था?
अगर हम आपसे पूछें कि G-20 शिखर सम्मेलन का पहला सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका पहला शिखर सम्मेलन तो यह अमेरिका में आयोजित किया गया है। ठीक है, अमेरिका के वाशिंगटन, यह अमेरिका के वाशिंगटन शहर में आयोजित किया गया है। तो इसे आप याद कर लेंगे, क्योंकि जब भी कोई सम्मेलन का आयोजन किया जाता है तो उससे संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो पहला शिखर सम्मेलन कहाँ किया गया है? अमेरिका के वाशिंगटन में किया गया है। और यह कब किया गया है? तो 2008 ईस्वी में इसका पहला शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है। ठीक है बच्चों, तो इसे आप सही से अध्ययन कर लेंगे, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है, वहीं हम बात करें तो इसकी स्थापना G-20 की, G-20 शिखर सम्मेलन, सम्मेलन की स्थापना कब किया गया था? तो इसकी स्थापना 26 सितंबर, 26 सितंबर 1999 ईस्वी में इसकी स्थापना किया गया है। आपसे अगर पूछा जाए कि G-20 शिखर सम्मेलन, शिखर सम्मेलन की स्थापना कब किया गया है, तो 26 सितंबर 1999 ईस्वी में किया गया है। और हम पूछें कि G-20 शिखर सम्मेलन के संस्थापक सदस्य कितने थे? संस्थापक सदस्य कितने थे? तो इसके संस्थापक सदस्य जी सेवन, जी सेवन सदस्यों के द्वारा, सेवन सदस्यों के द्वारा इसकी स्थापना किया गया है। उसके बाद से प्रत्येक साल, क्या बच्चों, प्रत्येक साल नए सदस्यों को, नए सदस्यों को इसमें शामिल किया जा रहा है।
नए सदस्यों को इसके बाद नए सदस्यों को इसमें शामिल किया जा रहा है। ठीक है, उस समय संस्थापक सदस्यों में यह सात देशों ने इसकी स्थापना किया हुआ है। ठीक है बच्चों, और इसे उसके बाद प्रत्येक वर्ष कोई ना कोई देश इससे जुड़ता गया और यह आज में वर्तमान में इसे वर्तमान में अभी ट्वेंटी सदस्य हो गए हैं। ठीक है, और इसे हम क्या किस नाम से भी जानते हैं, तो इसे हम जी ट्वेंटी ग्रुप के नाम से, जी ट्वेंटी ग्रुप के नाम से भी जानते हैं। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन को किस नाम से जानते हैं बच्चों, तो इसे जी ट्वेंटी ग्रुप के नाम से भी जानते हैं और इस जी ट्वेंटी ग्रुप के नाम से जानते हैं। और इसमें कितने सदस्यों ने भाग लिया है, तो इस बार उन्नीस सदस्य देश, उन्नीस सदस्य देश प्लस दो यूरोपीय संगठन, यूरोपीय संगठन और अफ्रीकी संगठन, अफ्रीकी संगठन इसमें शामिल हुए थे। और जब हम टोटल की बात करें तो टोटल इनकी संख्या कितनी हो जाती है, तो कुल सदस्यों की हम बात करें तो कुल सदस्य की संख्या कितनी हो जाती है बच्चों, तो कुल सदस्य की संख्या इक्कीस हो जाती है। इसमें हम जब सदस्यों के बारे में हम बात करते हैं तो कुल सदस्यों की संख्या कितना हो जाएगा, तो इक्कीस हो जाएगा। तो यह जी ट्वेंटी के बारे में आपको जानने की जरूरत है। वही हम आपसे पूछें कि जी ट्वेंटी कि जी ट्वेंटी यह कैसा संगठन है, तो यह, यह एक व्यापारी संगठन है, यह एक व्यापारी संगठन है। और इसकी स्थापना करने की क्यों जरूरत पड़ गई, तो इसकी स्थापना करने की जरूरत इसलिए पड़ गई कि वित्तीय स्थिति अच्छी नहीं होने के कारण, उस समय आर्थिक स्थिति नहीं शुरू अच्छा होने के कारण इसकी स्थापना किया गया है। तो इन संगठनों के बारे में आप सही से याद कर लेंगे, क्योंकि यह जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से क्वेश्चंस आपसे जाते हैं।